Rajasthan में सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने जा रहे हैं, लेकिन इस समय सबकी नजरें टिकी हुई हैं देवली उनियारा की सीट पर। देवली उनियारा की सीट इतनी रोमांचक कैसे बन गई है? बीजेपी और कांग्रेस के प्रत्याशी वहां पर खुद को मजबूत होने का दावा कर रहे हैं, तो वहीं दिग्गज नेता भी इस सीट को निकालने के लिए हुंकार भर रहे हैं। लेकिन निर्दलीय naresh meena अचानक इतना स्ट्रांग कैसे हो गए? अचानक उनको इतना समर्थन कैसे मिलने लग गया? पहले आरएलपी के हनुमान बेनीवाल ने naresh meena को समर्थन दिया, तो उसके बाद निर्दलीय शिव से ताल ठोक कर जीत हासिल करने वाले रविंद्र सिंह भाटी ने भी naresh meena को अपना भाई कहते हुए उनको जीत के लिए उनका समर्थन किया। तो वहीं अब दूसरी ओर अगर बात की जाए Sachin Pilot की, देखिए जब कांग्रेस की ओर से केसी मीणा का नाम आगे किया गया था तो Sachin Pilot की ओर से इस नाम को लेकर थोड़ी आपत्ति जताई गई थी, लेकिन आलाकमान की ओर से Sachin Pilot की आपत्ति को दरकिनार करते हुए केसी मीणा को टिकट तो दे दिया, लेकिन Sachin Pilot कहीं ना कहीं से खुश नजर नहीं थे। जिसके बाद अब यह बताया जा रहा है कि देवली उनियारा की सीट पर Sachin Pilot की पूरी टीम naresh meena का समर्थन कर रही है। देवली उनियारा की सड़कों पर जब भी, भी naresh meena के समर्थन में हुजूम उमड़ता है तो वो चेहरे नजर आते हैं जो Sachin Pilot के इर्द गिर्द घूमते हैं। इसके साथ ही देवली उनियारा में Sachin Pilot की जितनी भी यूथ टीम है वो भी naresh meena का समर्थन कर रही है। naresh meena के लिए वोट मांग रहे हैं, naresh meena के लिए घर घर प्रचार कर रहे हैं। ऐसे में अब राजनीतिक गलियारों में ये चर्चाएं जोरों पर है कि दरवाजे के पीछे से Sachin Pilot naresh meena का समर्थन कर रहे हैं, क्योंकि naresh meena Sachin Pilot के उन खास लोगों में से थे जब से Sachin Pilot इस राजस्थान की राजनीति में अपना जो कद है वह लगातार बढ़ा रहे थे। जब 2020 में Sachin Pilot और ashokgehlot के बीच में तलखियां बढ़ी थी, उस समय भी naresh meena ने खुलकर Sachin Pilot का साथ दिया था, तो वहीं लगातार Sachin Pilot के समर्थन में naresh meena नजर आए। तो अब क्या देवली उनियारा की सीट पर खुद Sachin Pilot ही कांग्रेस को हराने के लिए जुट गए हैं? क्योंकि जब विधानसभा चुनाव 2023 के हुए थे उस समय harish meena को जीत दिलाने के लिए Sachin Pilot ने पूरे दिन रात एक कर दिए थे। तो वहीं लोकसभा चुनावों में भी harish meena के जीत में Sachin Pilot का काफी महत्वपूर्ण योगदान रहा था। लेकिन अब क्या उपचुनावों में Sachin Pilot खुद ही अपनी पार्टी को हराने के लिए मैदान में उतरे हुए हैं? फिलहाल राजनीतिक गलियारों में चर्चाएं ये है कि Sachin Pilot की पूरी टीम naresh meena को समर्थन दे रही है और देवली उनियारा का चुनाव काफी रोमांचक बना हुआ है। ऐसे में क्या एक सीट जो कांग्रेस की थी वो थी देवली उनियारा, वो अब कांग्रेस के हाथ से फिसल जाएगी। क्या कांग्रेस और naresh meena की लड़ाई का फायदा वहां से बीजेपी उठा पाएगी, या फिर दोनों ही प्रमुख पार्टियों को टक्कर देते हुए naresh meena एक नया इतिहास लिखेंगे? ये देखने वाली बात होगी। लेकिन राजनीतिक गलियारों में एक बार फिर से Sachin Pilot सुर्खियों में बने हुए। आप देखते रहिए द नगरी मीडिया। मैं हूं ललित वर्मा।